Hello guys, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे त्योहारों के लिए या फिर जब भी आपका मीठा खाने का मन करे हलवाई की पांच स्पेशल Recipe जो आप कभी भी घर में पंद्रह मिनट के अंदर बना के रेडी कर सकते हो। बहुत आसान, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही जल्दी बनने वाली ये रेसिपीज़ हैं। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी हलवाई स्टाइल वाली वीडियोज़ मिलती रहें। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो Recipe हम बनाएंगे वो है Halwai style chamcham Recipe.
Halwai style chamcham बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा एक पैन में दो चम्मच पानी और इसमें हम डालेंगे दूध। दूध मैंने यहाँ पे लिया है तीन कप, अगर कप से बताऊँ तो तीन कप है, ग्राम में या फिर एमएल में बताऊँ तो ये साढ़े सात सौ एम एल दूध है। साढ़े सात सौ एम एल दूध में हम जितना दूध यूज़ करते हैं उतना ही किलो हमारा चमचम बन के रेडी हो जाता है। सपोज़ कि हम एक लीटर दूध यूज़ कर रहे हैं तो एक किलो ही चमचम हमारा बन के रेडी होगा। अब इस दूध ना है बिल्कुल अच्छे से उबालना है। जब ये बिल्कुल अच्छे से उबल जाए तो गैस को बंद कर देना और इसे थोड़ी देर के लिए ऐसे ही ठंडा होने देना है। जिसको हमें फाड़ के छेना बनाना है, लेकिन जब छेना हम बनाते हैं तो दूध जब बफेलो मिल्क होता है, मतलब कि ये भैंस का दूध है जो रेगुलर आप लोगों के घरों में आता है वही वाला दूध है, तो इसे क्या करना होता है कि थोड़ा सा ठंडा करके फाड़ना होता है। तो इसे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तब तक हम यहाँ पे एक कप में दो चम्मच विनेगर या फिर दो चम्मच नींबू का रस या फिर इस तरह का पनीर मसाला मार्केट में आता है, आप ये भी यूज़ कर सकते हैं। तो दो चम्मच हम कोई भी चीज़ डालेंगे, चाहे नींबू का रस हो, चाहे विनेगर हो, चाहे जो भी है आपके पास दूध को फाड़ने के लिए, बस वो हम एक कप में डालेंगे और इसमें काफ़ी सारा पानी मिक्स कर देंगे। मतलब कि एक ही बार में दूध को झटका ना लगे, इसीलिए हमने पानी मिक्स किया है इसमें। अब यही जो विनेगर वाला पानी है धीरे धीरे करके हमें दूध में डालना है, लेकिन दूध को पहले हमें चेक करना है कि ठंडा हो गया या नहीं। और दूध को बहुत ज़्यादा भी ठंडा नहीं, दूध जो है वो फटेगा नहीं। तो हमें क्या करना है, बस इतना फिंगर डाल के देखना है कि हमारा फिंगर जो है वो बिल्कुल गर्म रहे, मतलब कि गर्म गर्म लगे फिंगर में, मतलब कि जितना हम दूध को पीने के लिए गर्म करते हैं ना उतना ही इसको गर्म रखना है। अब ये विनेगर वाला पानी धीरे धीरे करके इसके अंदर डालना है और लगातार ऐसे धीरे धीरे बिल्कुल स्लो ही चलाते रहना है। मैं यहाँ पे वीडियो फास्ट किया है मैंने, तो ये आपको काफ़ी तेज़ लग रहा होगा, लेकिन बहुत धीरे धीरे से इसको ऐसे चलाना है। तब तक डालते रहना है ये विनेगर वाला पानी जब तक इस तरह से दूध जो है वो बिल्कुल अच्छे से फट ना जाए। अच्छा, दूध अच्छे से फट चुका है। इसका चेक करने का क्या तरीका है कि जब आप इसको ऐसे ही दूध को फाड़ के छोड़ देंगे और ये जो विनेगर वाला पानी बच जाए तो इसको रख लेना और डालने की ज़रूरत नहीं है। चार से पाँच मिनट के बाद ये इस तरह से जो छेना है, पनीर है, वो नीचे की तरफ चला जाएगा और ये पानी पानी ऊपर रह जाएगा। तो इसका मतलब है कि जो दूध है वो बिल्कुल अच्छे से फट चुका है।
अब ये सॉफ्ट पनीर बनके रेडी होगा। तो बस अब करना क्या है, तीन से चार मिनट के बाद हम इस कपड़े में इसको डालेंगे। कोई भी आप घर का दुपट्टा वगैरह या मलमल का कपड़ा जो भी आपके पास है, आप इसको कर सकते हो इसको पनीर को छानने के लिए। मैंने इस कपड़े में अच्छे से डाल दिया है। अभी क्या है कि जब दूध अच्छे से फटा हुआ रहता है ना, तब इसको हम हाथ से निचोड़ेंगे बिल्कुल अच्छे से, तो ये पनीर जो है वो छेना जो है वो कपड़े में भी नहीं चिपकेगा। हाथों से दबा के इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल देना है और जब हम इसको निकालेंगे तो ये कपड़े में भी नहीं चिपकेगा। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि कपड़े में काफ़ी सारा चिपक जाता है, ये देखिए बिल्कुल भी नहीं चिपका। इसका मतलब ये है कि जो दूध है वो बिल्कुल अच्छे से फटा हुआ है। अगर दूध अच्छे से नहीं फटा होता है दूध, तो क्या होता है कि जो छेना है वो कपड़े में काफ़ी ज़्यादा चिपक जाता है। अब इसे हमें बिल्कुल अच्छी तरह से रगड़ रगड़ के मैश करना है सिर्फ एक मिनट के लिए, ताकि ये स्मूथ और एकदम मक्खन की तरह क्रीमी हो जाए। बिल्कुल इस तरह से एक मिनट तक रगड़ देना है अपनी हथेलियों की हेल्प से। उसके बाद एक चौथाई चम्मच, मतलब कि जो टीस्पून है, टीस्पून से एक चौथाई टीस्पून बेकिंग पाउडर हमें यहाँ पे डाल देना है। मैं यहाँ पे बेकिंग सोडा का यूज़ नहीं कर रहा, इसीलिए मैंने बेकिंग पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा डाला है। उसके बाद आधा टीस्पून पानी डाल देंगे और उसके बाद अच्छे से इसको हम मिक्स कर देंगे। अभी मैंने बेकिंग पाउडर को थोड़ा सा ज़्यादा डाला है, आप बाकी के वीडियो से मेरे कंपेयर मत करना, क्योंकि उसमें मैंने सोडा भी डाला हुआ था तो इसलिए बेकिंग पाउडर कम डाला है। मैंने यहाँ पे सोडा बिल्कुल स्किप कर दिया है। अब हम इसको बाइंडिंग के लिए डालेंगे एक चम्मच कॉर्नफ्लावर, एक टेबल स्पून डालना है, मतलब कि जो नॉर्मल घर का खाने वाला चम्मच होता है उससे थोड़ा सा टेबल स्पून बड़ा होता है, तो एक टेबल स्पून आपने यहाँ पे डाल देना है जो कॉर्नफ्लावर, या फिर कोई भी चीज़ आप मैदा डाल सकते हो, दोनों में से कोई भी चीज़ डाल सकते हो, मैदा डाल सकते हो या फिर कॉर्नफ्लावर थोड़ा ज़्यादा अच्छा होता है। अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसके छोटे छोटे से बॉल्स हम बना के रेडी कर लेंगे। आप चाहे इसका रसगुल्ला बना सकते हो, चाहे चमचम बना सकते हो। अगर आपको कलर चाहिए इसके अंदर तो आप इसी में कोई भी फूड कलर यहाँ पे डाल के मिक्स कर सकते हो, तो उसी कलर का जो हमारा चमचम है वो बन जाएगा। मैं यहाँ पे मार्केट से छोटे-छोटे पीसेस रख रहा हूँ। घर में जब बनाते हैं तो यही फ़ायदा होता है कि हम अपने हिसाब से शेप और साइज़ रख सकते हैं। हमने यहाँ पे जो शेप है इसका देना स्टार्ट कर दिया है। इसको मैंने पहले गोल गोल किया और उसके बाद थोड़ा सा इसको ऐसे लंबा कर दिया। पहले अपने बिल्कुल अच्छे से हथेलियों के दोनों बीच में रख के इसको मैश करना है, उसके बाद गोल करना है, फिर इसको लंबा कर देना है और इस तरह का हमने जो चमचम का शेप है वो बना लिया। अब एक पतीला लेंगे जिसमें हम चाशनी बनाएंगे। इस टाइप का पतीला लेना है कि थोड़ा हाइट इसका ज़्यादा हो। इसमें क्या होगा कि हमारे जो चमचम है बिल्कुल गोल और परफेक्ट रहेंगे। अब इसमें दो कप चीनी हम डाल देंगे। चीनी वैसे ज़्यादा चाहिए होती है, जितना दूध हो उतना ही चीनी का यूज़ करें। मैंने यहाँ पे आधा किलो चीनी यूज़ किया है, मतलब कि दो कप चीनी और एक कप पानी डाल के अच्छे से इसका एक चाशनी बना लेना है। गाढ़ी चाशनी बनेगी, बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं, ठीक ठाक नॉर्मल चाशनी बनेगी। तो इसको अच्छे से एक बार उबाल लेंगे और उसके बाद जब ये उबल जाए, हमारी चाशनी बिल्कुल रेडी है। तो फिर हम क्या करेंगे, इसके अंदर जो चमचम है वो हम डालना स्टार्ट करेंगे। लेकिन सबसे पहले एक पीस हमें डालना है। एक पीस हम चेक करेंगे डाल के कि ये जो हमारा चमचम है ये बिल्कुल सही है या नहीं। इसको हम एक दो मिनट के लिए एक पीस को उबलने देंगे ऐसे ही लो फ्लेम या मीडियम फ्लेम पे। दो मिनट के बाद इस तरह से हम इसको चेक करेंगे और अगर ये बिल्कुल अच्छे से फूल गया है और बिल्कुल भी फटा नहीं, बिल्कुल भी क्रैक नहीं आए इसके अंदर, तो इसका मतलब चमचम बिल्कुल परफेक्ट है। हम बाकी के सारे भी इसके अंदर डाल सकते हैं। तो बाकी के सारे भी हमने इसने इसके अंदर डाल दिया है। अब इसको हम उबलने के लिए छोड़ देंगे 10 मिनट के लिए। 10 मिनट आप इसको मीडियम फ्लेम पे कर सकते हो या फिर इससे आप इस तरह से कवर भी कर सकते हो। इसे आप बिना कवर किए भी बना सकते हो। मीडियम फ्लेम पे बस ऐसी चाशनी उबलती रहनी चाहिए। 10 मिनट के बाद हम चेक करेंगे। तो 10 मिनट ऑलमोस्ट हो चुके हैं और इसे मैंने थोड़ा ज़्यादा ओपन कर दिया था क्योंकि चाशनी काफ़ी ऊपर आके बाहर गिरने लग गई थी, तो इसीलिए मैंने इसको ऐसे थोड़ा खुला रखा था। अब इसको पूरा ओपन करेंगे और ये देखिए चाशनी कितनी ज़्यादा गाढ़ी लग रही है। अभी हम इसके अंदर पानी डालेंगे कि जो चाशनी है वो पतली हो जाए, इसीलिए बाद में पानी डालना होता है कि चाशनी पतली भी हो जाएगी। आपने इस तरह से हलवाई को भी इसके ऊपर करछी से ऐसे घुमाते हुए देखा होगा। गर्म पानी डालना है और इस तरह से घुमाते हुए डालना है और धीरे धीरे करके डालना है ताकि जो उबाल उबाल है इसका तो ये उबलता ही रहे, मतलब कि ऐसे एक ही बार में उबलना बंद ना हो जाए। ज़्यादा पानी डाल देंगे एक ही बार में उब, जो उबाल है वो नीचे चला जाएगा तो उबलेगा नहीं, उसको फिर उबलने में टाइम लगेगा, फिर हमारे जो चमचम है वो सिकुड़ सकते हैं, छोटे हो सकते हैं।
तो ऐसे ही मैंने दो बार यहाँ पे इस तरह से पानी इसके ऊपर घुमा दिया है और चाशनी जो है वो थोड़ी सी पतली हो गई है। हमारे चमचम बिल्कुल अच्छे से फूले हुए हैं और बिल्कुल अंदर की तरफ है। अभी हम इसको थोड़ी देर में चेक करेंगे, लेकिन अभी हम पानी डाल के थोड़ी देर के लिए और छोड़ देते हैं। अब 10 मिनट तो हमने इसको उबाल लिया, 5 मिनट के लिए इसको हम और उबालेंगे। बस इसको ऐसे ही थोड़ा सा कवर करके, या फिर कवर नहीं भी करेंगे तब भी चलेगा। 5 मिनट के बाद फिर से इस तरह से हम पानी डाल के घुमा देंगे। इस तरह से पानी डालने से क्या होता है कि ये और ज़्यादा एक्सपैंड होते हैं और अच्छे से फूल, चाशनी अंदर तक नहीं पहुंच पाई है। पानी डालने से चाशनी पतली होती है और फिर वहाँ तक अंदर तक चाशनी पहुँच जाती है जहाँ तक चाशनी अभी तक नहीं पहुँच पाती है। तो जैसे ही पानी डालते हैं तो ये और ज़्यादा फूल जाते हैं और जैसे जैसे ये फूलते जाएंगे इनका जो वेट है, मतलब कि इनका जो वज़न है वो बढ़ता जाएगा और जैसे जैसे इनका वज़न बढ़ता जाएगा ये चाशनी के नीचे डूबते जाएंगे। तो आप इस तरह से चेक करें कि जब ये पूरी तरह से नीचे डूब जाए, ये देखिए मतलब कि 80% ये पूरा नीचे डूबा रहे चाशनी के, तो इसका मतलब है कि ये हमारे जो रसगुल्ले हैं, चमचम है, कुछ भी आप बना रहे हैं वो बिल्कुल इसका मतलब है पक चुके हैं। तो अभी ये काफ़ी अच्छे से डूब चुके हैं। टोटल 20 मिनट का टाइम हो चुका है। अभी आप देख सकते हो कि ये चाशनी के नीचे डूबे हुए हैं। थोड़ा मैंने पानी लास्ट में और डाल दिया है
ऐसे ही लास्ट में दो दो तीन तीन मिनट के बाद आपने पानी डालते जाना है और जब आप गैस बंद कर दें तब आपने एक कप पानी डाल देना है। गैस हमने बंद कर दिया है, थोड़ा सा केवड़ा वाटर डाल देते हैं फ्लेवर के लिए और चाशनी के नीचे ये बिल्कुल डूबे हुए हैं तो बस इसका मतलब ये रेडी है। अब इसको हम ठंडे होने के लिए छोड़ देंगे एक घंटे के लिए। एक घंटे के बाद ये बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं, अब इसे हम निकाल लेंगे। अगर आप इसे थोड़ा सा और ज़्यादा सॉफ्ट रखना चाहते हो या फिर और कम मीठा रखना चाहते हो तो जब हमने लास्ट में पानी डाला था ना, वहाँ पे पानी आप ज़्यादा डाल देना ताकि ये और ज़्यादा चाशनी पतली हो जाए और चाशनी पतली होने की वजह से ये कम मीठे रहेंगे। तो अभी ये बिल्कुल परफेक्ट वाइट है, मैंने इसको छाननी में निकाल लिया है और इसके बाद थोड़ी देर के लिए रख दिया ताकि एक्स्ट्रा शुगर सिरप निकल जाए और चाशनी इसके अंदर बिल्कुल अच्छे से भरी हुई है। और अभी हम इसको काट के भी देखेंगे, अगर अंदर से ये बिल्कुल जाली जैसा फूला होगा तो इसका मतलब है बिल्कुल परफेक्ट है। इसके ऊपर थोड़ा सा कोकोनट का पाउडर मैं छिड़क रहा हूँ ताकि जैसे हलवाई सर्व करते हैं खाने के लिए बिल्कुल वैसा बन जाए। इसके बीच में कटिंग करके मावा की स्टफिंग होती है, जो क्रीम या मावा जिसको बोलते हैं उसकी स्टफिंग होती है, तो वो भी आप स्टफ कर सकते हो इस तरह से कट करके। बिल्कुल अच्छे से जाली जैसा बना हुआ है, चाशनी अंदर तक भरी हुई है, कोई गुठली या कोई गांठ इसके अंदर नहीं है। अगर इसके अंदर गुठली होती तो इसका मतलब ये कच्चे थे।
सेकंड हम बनाएंगे सबसे इजी Maide se barfi, वो भी बहुत ही टेस्टी, हलवाई जैसे परफेक्ट। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। सबसे पहले चाहिए होगा हमें एक पैन या कढ़ाई, कुछ भी लेना है। उसके बाद उसमें हम डालेंगे घी। घी इसलिए डाल रहे हैं कि जो मैदा है उसको अच्छे तरीके से भूनना ज़रूरी है। तो हम, हमने यहाँ पे 120 ग्राम मतलब कि आधा कप घी हमने यूज़ किया है। और मैदा जो हम यूज़ कर रहे हैं वो एक कप मैदा यानी कि डेढ़ सौ, एक सौ साठ ग्राम के करीब मैदा है। और ये घी से थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए, बस बहुत ज़्यादा भी नहीं। और घी की क्वांटिटी अगर आप कम करना चाहते हो तो थोड़ा बहुत और कम कर सकते हो। मैंने बिल्कुल नॉर्मल रखा है, जैसे हलवाई की दुकान पे बनाते हैं वैसे के वैसे ही रखा है बस। उसके बाद अच्छे से इसको हम मिक्स करेंगे और भूनेंगे तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पे। ऐसा कलर चेंज हो जाए और इसका जो कच्चापन है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। बहुत ज़्यादा इसका कलर चेंज नहीं करना क्योंकि बर्फ़ी को हमें वाइट रखना होता है। जैसे जैसे ये भुनता जाएगा बिल्कुल अच्छी तरह से ये घी छोड़ना स्टार्ट कर देगा। अभी आपको थोड़ा टाइट लग रहा होगा, लेकिन जैसे जैसे इसको हम भूनेंगे ये अपने आप ही घी छोड़ता जाएगा। इस तरह से आप देख सकते हो कि कितना घी इसने छोड़ दिया है। दो तीन मिनट हो चुके हैं मुझे भूनते हुए इसको। हल्का सा कलर चेंज होना स्टार्ट हो चुका है, लेकिन थोड़ा सा हम और भूनेंगे, हल्का सा और कलर चेंज करेंगे कि बिल्कुल भी ये कच्चा ना रहे खाने में। अब ये देखिए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। पाँच छः मिनट में ये बिल्कुल अच्छे से घी छोड़ चुका है और बिल्कुल अच्छे से ये रेडी है। ये देखिए बिल्कुल हल्का सा ब्राउन भी लग रहा है, बहुत ज़्यादा कलर भी हमने चेंज नहीं किया इसका और इसका कच्चापन भी बिल्कुल अच्छे से ख़त्म हो चुका है। तो बस अब इसे हम थोड़ी देर के लिए रखेंगे साइड में, हल्का सा इसको हम ठंडा होने देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, बस इसको दो मिनट के लिए साइड में रखें। तब तक हम एक दूसरा पैन रखेंगे, इसके अंदर हम डालेंगे एक कप चीनी। मतलब कि जो चीनी डालना है वो हमें मैदे से ज़्यादा डालना है, मतलब कि 200 ग्राम चीनी हमने यहाँ पे डाला है।
और आधा कप पानी डाल दिया, मतलब कि 100 ml पानी, जितना चीनी उसका आधा पानी डाल दें। अच्छे से मिक्स करें, एक बार उबाल आ जाए उसके बाद एक मिनट तक इसको उबालें ताकि हल्की सी एक तार वाली चाशनी इसके अंदर बन जाए। ये देखिए अभी हम इसका तार भी चेक करेंगे, चाशनी बिल्कुल अच्छे से उबल चुकी है। हल्का सा एक मिनट तक इसको उबलने देना है ताकि हल्की सी पतली सी इसके अंदर तार बन जाए। बहुत ज़्यादा गाढ़ी चाशनी नहीं बनानी है, नहीं तो बर्फ़ी हार्ड हो जाती है। हल्की सी पतली सी तार बन रही है तो इसका मतलब ये बिल्कुल रेडी है चाशनी। अब हम गैस को स्लो करेंगे और इसको साइड में रखेंगे दो मिनट के लिए। और ये जो मैदा हमने थोड़ा सा ठंडा किया है, हल्का सा दो मिनट, दो तीन मिनट में ये ठंडा हो ही गया होगा। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा मिल्क पाउडर, मतलब कि तीन से चार टेबल स्पून के जितना हम मिल्क पाउडर डालेंगे। इससे क्या होगा कि ये बर्फ़ी जो है वो खाने में मावा जैसा लगेगा, ऐसा मैदे जैसा नहीं लगेगा खाने में। तो एकदम मावा वाला टेस्ट चाहिए तो थोड़ा सा मिल्क पाउडर इसमें डालना ज़रूरी है। हलवाई थोड़ा ज़्यादा ही डालते हैं, को सेल करना होता है। हमने यहाँ पे घर पे खाने के लिए बनाया है तो आप कम ज़्यादा करके मिल्क पाउडर डाल सकते हो। और अच्छा थोड़ा और अच्छा टेस्ट बढ़ाना चाहते हो तो इसमें आप कोकोनट पाउडर वगैरह भी मिक्स कर सकते हो, या फिर कोई ड्राई फ्रूट का पाउडर वगैरह भी पीस के इसके अंदर डाल सकते हो। अब चाशनी को हमें डाल देना है। मिल्क पाउडर हमने पहले इसलिए मिक्स किया ताकि जब चाशनी डालें तो उसकी गुठलियाँ ना बन जाएँ, तो इसीलिए पहले आपने मिक्स कर लेना है मैदे में, उसके बाद हम इसमें चाशनी डालेंगे तो इसमें कोई गुठलियाँ या लम्स वगैरह नहीं बनेगा। गैस को बिल्कुल लो फ्लेम पे रखना है, एक दो मिनट के लिए इसको पकाना है, दो तीन मिनट दो मिनट कम से कम इसको पकाना है ताकि ये बिल्कुल अच्छे से बर्फ़ी सेट होने के लिए रेडी हो जाए। दो मिनट में ही ये इस तरह से पैन को छोड़ने लग जाएगा, हल्का सा घी छोड़ देगा तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल रेडी है। अब हमने गैस को बंद कर दिया है क्योंकि हमें पता है ये बिल्कुल रेडी है, लेकिन जो नए लोग हैं, जो बिगिनर्स हैं, जो पहली बार बना रहे हैं, उनको कैसे पता चलेगा वो मैं आपको अभी आगे बताऊंगा कि आपको इसे चेक कैसे करना है। उससे पहले हम इसमें थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल देंगे फ्लेवर के लिए। बहुत सारे लोग इसमें थोड़ा सा वनीला पाउडर भी डालते हैं, हल्का सा आइसक्रीम वाला टेस्ट देने बहुत सारे लोग डालते हैं, आप भी डाल सकते हो। अब हमें इसे थोड़ी देर के लिए कहीं भी पंखे के नीचे या कहीं भी ठंडी जगह पर रख देना है ताकि ये जल्दी ठंडा हो जाए। तब तक हम एक ट्रे इस तरह का लेंगे, कोई भी बर्फ़ी वाली ट्रे या कोई थाली वगैरह यूज़ कर सकते हो इसको बर्फ़ी को सेट करने के लिए, या किसी प्लेटफॉर्म का भी यूज़ कर सकते हो। इसमें थोड़ा सा ऑयल्स करेंगे और इसको दो मिनट के लिए साइड में रखेंगे। ये जो बर्फ़ी है इसको हमने पाँच मिनट के लिए ठंडा किया है, तो पाँच मिनट में ये इस तरह से टाइट होना स्टार्ट हो चुका है। ये देखिए अब ये थोड़ा थोड़ा डो जैसा बनने लग गया है और ये स्पैचुला में भी नहीं चिपक रहा है, तो इसका मतलब है ये बिल्कुल परफेक्ट है सेट होने के लिए।
अगर ये टाइट ना हो, इन केस की बहुत ज़्यादा गीला रह जाए या थोड़ा ठंडा करने के बाद भी ये टाइट ना हो, तो आप इसे थोड़ा सा और पका लेना, नहीं तो ये बर्फ़ी सेट नहीं होगी। तो अभी ये टाइट हो रहा है तो इसका मतलब हमारी बर्फ़ी सेट होने के लिए बिल्कुल रेडी है। थोड़ा सा और इसको हम ठंडा करेंगे क्योंकि अभी ये थोड़ा सा चिपचिपा है, तो थोड़ा सा ठंडा और करेंगे पाँच मिनट के लिए। उसके बाद हम इसको ट्रे में डाल के सेट करेंगे। देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, अभी ये बिल्कुल ठंडा है, रूम टेम्परेचर पर है, बिल्कुल नॉर्मल हो चुका है। अब हम इसको मिक्स करेंगे और आप देखिए बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। तो अगर ये बिल्कुल आपके हाथ में ना चिपके, स्पैचुला में भी ना चिपके, तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल रेडी है। अगर ये बहुत ज़्यादा चिपक रहा है ठंडा होने के बाद भी, तो आप इसे एक बार अच्छे से पैन में दोबारा से पका लें दो तीन मिनट के लिए, फिर ये नहीं चिपकेगा। उसके बाद हम इसको ट्रे में डालेंगे, अच्छे से इसको हम फैला देंगे बिल्कुल अच्छी तरह से, और जो भी थिकनेस वगैरह रखना चाहे, इस रखना चाहें वैसे आप इसको रख सकते हो। और बाद में इसको हम कट करेंगे दो तीन घंटे के बाद। आप इसे ओवरनाइट भी रख सकते हो। दो घंटे मैंने यहाँ पे रखा था, फिर एक घंटा मैंने फ्रिज में रख दिया था तो जल्दी सेट हो गया। अदरवाइज़ इसे आप चार से पाँच घंटे रखेंगे तो ये अच्छे से सेट हो जाएगा। अब ये बर्फ़ी सेट है बिल्कुल अच्छे से, तो इसको हम कट कर लेते हैं। बर्फ़ी बिल्कुल सॉफ्ट है, बिल्कुल परफेक्ट है, जैसे हलवाई की दुकान पे हम लोग बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही है। आप इसे सेल करने के लिए, अगर आपके पास कोई दुकान है तो आप सेल करने के लिए भी इसको बना सकते हो। हम इसको भी शेप में, किसी भी साइज़ में, किसी भी तरह से इसके पीसेस जो है वो कट कर लेंगे। बहुत इजी है, बिल्कुल सिंपल तरीके से इसकी कटिंग हो जाती है। आप देख सकते हो कि बिल्कुल क्लीन पीसेस हैं जो इसके निकल रहे हैं। ये देखिए, इसको हम अच्छी तरह से पहले कट कर लेंगे। उसके बाद इसको हम निकालने का तरीका है वो बस आप इसके नीचे की तरफ चाकू इस तरह से मारना है और ये इस तरह से निकल के आ जाएगा। ये देखिए कितने परफेक्ट पीसेस बन के रेडी है। अब इसी तरह से सारी बर्फ़ी जितने भी है आप और भी बना सकते हो। बहुत सारे अलग-अलग तरह से बर्फ़ी बनती है और इसमें अलग-अलग फ्लेवर भी दे सकते हो। कोई फ्लेवर या कोई कलर डाल के इसको अलग फ्लेवर दे सकते थे, तो जैसा भी आपको अच्छा लगे वो आप बना सकते हो। अगर मैं आपको इसे तोड़ के दिखाऊं तो आप देख सकते हो कि देखने में बिल्कुल मावा बर्फ़ी जैसा लग रहा है, खाने में टेस्ट भी बिल्कुल मावा जैसा ही है। जो दुकानों पे आप देखते हो सस्ती वाली बर्फ़ी, वो ये वाली बर्फ़ी होती है, बस इसमें थोड़ा सा मावा या फिर मिल्क पाउडर ज़्यादा डाला होता है तो वो फिर पता नहीं लगता कि इसमें मैदा भी डाला हुआ है। एक्चुअल में ये मैदे की बर्फ़ी होती है। तो बाकी अगर आप इसे सेल करने के लिए बना रहे हो तो आप इसे थोड़ा सा मावा वगैरह इसमें और ऐड करके आप अच्छी तरह से इसको सेल भी कर सकते हो। अगर आप डेढ़ से दो सौ रुपये किलो भी सेल करोगे तब भी इसमें आपका फ़ायदा ही है। तो ये बर्फ़ी हमारी बनके रेडी है। थर्ड Recipe हम बनाएंगे ब्रेड मलाई कलाकंद Recipe, जो कि आप घर में बहुत ही आसानी से बना सकते हो। सबसे पहले हमें चाहिए होगा एक पैन या कढ़ाई, जिसमें हम डालेंगे सबसे पहले दो चम्मच पानी। दो चम्मच पानी डालने से जब हम इसमें दूध डालेंगे तो दूध जलेगा नहीं। उसके बाद एक लीटर दूध हम इसके अंदर डाल देंगे।
ये नॉर्मल वही वाला दूध है जो आप लोगों के घरों में आता है। कोई भी दूध आप यूज़ कर सकते हो, जो भी आप रेगुलर यूज़ करते हो दूध। एक लीटर दूध डाल के अच्छी तरह से इसको उबालना है और इसको लगातार बीच में चलाते भी रहना है। जब ये इस तरह से एक बार अच्छी तरह से उबल जाए तब हम इसके अंदर चीनी डालेंगे। अभी इसके अंदर चीनी आप कम ज़्यादा करके भी डाल सकते हो। हमें इसे गाढ़ा करना है तो इसीलिए मैंने यहाँ पे एक चौथाई कप यानी 50 से 60 ग्राम के करीब चीनी यहाँ पे मैंने डाला है। आप चाहो तो इसको ज़्यादा डाल सकते हो चीनी को। मैंने यहाँ पे मीठा थोड़ा कम रखा है, आप 100 ग्राम तक चीनी इसके अंदर डाल सकते हो। यहाँ पे घर पे बनाने का फ़ायदा यही होता है कि आप अपने हिसाब से मीठा कम या ज़्यादा रख सकते हो। मैंने थोड़ा कम ही डाला है, आपको जो भी अच्छा लगे, जितना भी अच्छा लगे डाल सकते हैं। इसके अंदर आप गुड़ भी डाल सकते हो अगर आपको गुड़ वाली बनाना पसंद है तो। उसके बाद हम जब इस दूध को अच्छी तरह से उबाल लें और जो चीनी है वो अच्छी तरह से घुल जाए, फिर इसमें हम एक कप दूध यानी कि 200 सौ दूध हम इसके अंदर से निकाल लेंगे, गर्म दूध निकाल लेंगे और इसको हम साइड थोड़ी देर के लिए, थोड़ी देर बाद मैं आप सभी को बताता हूँ कि इसका हमें क्या करना है। ये जो दूध है इसको उबालना है अच्छी तरह से और एकदम रबड़ी जैसा इसको बनाना है। तो करीब 10 से 15 मिनट जब आप इसको उबालेंगे तो ये दूध बिल्कुल हाफ से भी हाफ हो जाएगा, मतलब हाफ से थोड़ा सा हमें कम करना है। ये 800 सौ दूध है, 200 सौ तो हमने निकाल लिया है, तो 800 सौ से हमने रबड़ी बनाया है। तो अब ये रबड़ी इस तरह से जैसे जैसे हम उबालते जाएंगे इस तरह से गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए अभी उबालते हुए मुझे 10 से 15 हो चुके हैं और ये काफ़ी ज़्यादा थिक लग रहा है देखने में और हल्का सा इसके अंदर दानेदार वाला टेक्सचर भी दिखाई दे रहा है, मतलब कि दानेदार ये अपने आप ही हो चुका है। अगर इस तरह से रबड़ी में दाने दाने जैसा नहीं दिखाई दे रहा तो थोड़ा सा आप हाफ टी स्पून के करीब नींबू का रस इसमें छिड़क सकते हो, तो उससे क्या होगा कि ये बिल्कुल परफेक्ट दानेदार रबड़ी बन जाएगी। अब इसे हमें थोड़ा सा और उबालना है और उसके बाद ये हमारी रबड़ी बनके बिल्कुल रेडी है। ये देखिए इस टाइम पे काफ़ी थिक है। अब मैंने गैस को बंद कर दिया है क्योंकि अभी इसको हम ठंडा करेंगे तो ये और भी ज़्यादा गाढ़ी रबड़ी बन जाएगी। इसमें मैंने कोई कलर या कोई फूड कलर वगैरह अलग से नहीं डाला है। थोड़ा सा इसमें हम केसर डाल देंगे तो केसर से काफ़ी अच्छा कलर आ जाएगा। उसके बाद हम इसको ठंडा करने के लिए रख देंगे। थोड़ा सा इलायची का पाउडर भी अगर आपके पास है तो यहाँ पे डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच के करीब हमने यहाँ पे डाल दिया है इलायची का पाउडर। अच्छी तरह से इसको हम मिक्स करेंगे और इसको थोड़ी देर के लिए पंखे के नीचे या कहीं भी इसको हम रख देंगे ठंडा होने के लिए। जब तक कि ये बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो रहा है तब तक हम दूसरा काम कर लेते हैं। हमें यहाँ पे चाहिए होगा एक पैकेट ब्रेड। मैंने यहाँ पे 10 से 12 स्लाइस जो है वो ब्रेड के लिए हैं। इसके जो साइड वाला ब्राउन वाला जो पार्ट है वो हम कट करके निकाल देंगे। अगर ब्राउन वाले पार्ट से कोई इशू नहीं है, थोड़ा सा ये टाइट रहता है तो इससे अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप इसको बिना कट किए भी बना सकते हैं। तो मैंने इसका साइड वाला पार्ट कट करके निकाल दिया है। अब इस तरह का कोई भी ट्रे, थाली या कोई भी चीज़ जो भी आपके पास बर्तन है वो आप यहाँ पे ले सकते हो। इसके बीच में इस तरह से दो लेयर हमने अरेंज कर लिया है। अब ये बिल्कुल ट्रे के अंदर फिट आ रहा है तो अब इसको हम निकाल के साइड थोड़ी देर के लिए अब इसको हम असेंबल करना यानी कि सजाना स्टार्ट करेंगे।
ये जो रबड़ी है इसको हमने ठंडा कर लिया है और केसर की वजह से काफ़ी अच्छा कलर भी आ गया है, हल्का सा येलोइश दिखने लग गया है केसर की वजह से। अच्छा, ये रबड़ी जो है वो ठंडे होने के बाद और ज़्यादा थिक हो गई है, गाढ़ी हो गई है। तो ये जो दूध हमने बचा के रखा था ना पहले एक कप निकाल के, उसी में से थोड़ा सा दो तीन चम्मच चार चम्मच के करीब दूध हम इसके अंदर डाल देंगे ताकि जो रबड़ी है वो थोड़ी पतली हो जाए। इसको आप गर्म दूध डाल के पतला कर सकते हो, गर्म पानी डाल के भी पतला कर सकते हो अगर दूध नहीं है तो। और अब हम ट्रे में थोड़ा थोड़ा रबड़ी यहाँ पे डालेंगे, इस तरह से नीचे की तरह एक लेयर बना देंगे ताकि जो ब्रेड है वो इसके ऊपर जब हम रखें तो ये चिपक जाए अच्छी तरह से। तो रबड़ी की एक छोटी सी लेयर, पतली सी लेयर हमने नीचे की तरफ बना दी है, थोड़ा सा रबड़ी लगा दिया है। अब इसके ऊपर एक लेयर अच्छी तरह से ब्रेड को हम सजा देंगे। और ये जो ब्रेड है ये भीगा हुआ नहीं है तो इसके अंदर हम इसको दूध से भिगाएंगे। तो ये जो गर्म दूध, मीठा वाला दूध हमने उसी में से निकाल के रखा था, तो ये हम इसके ऊपर धीरे धीरे डालेंगे और ब्रेड को अच्छी तरह से हम भिगा देंगे, बिल्कुल अच्छे से इसको भिगा देंगे। इससे क्या होगा कि जो ब्रेड की अच्छी जो लेयर है वो बिल्कुल सॉफ्ट रहेगी, नीचे से बिल्कुल एकदम एकदम मुंह में घुल जाने वाला टेस्ट रहेगा। तो दूध से भिगाने के बाद रबड़ी का जो लेयर है वो ऊपर से हम बना देंगे इस तरह से, थोड़ा सा फैलाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि सारी जो बाकी की रबड़ी है वो हमें ऊपर की साइड डालना है। और इसके ऊपर थोड़ा सा सजाने के लिए ड्राई फ्रूट या टूटी फ्रूटी या कलरफुल इस तरह की चेरी वगैरह डाल सकते हो, थोड़ा बच्चों को ज़्यादा पसंद आएगा इसलिए मैंने यहाँ पे डाल दिया है। कोकोनट यानी कि नारियल का फ्लेवर बहुत सारे लोगों को पसंद होता है, तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नारियल का फ्लेवर इस तरह से कोकोनट का पाउडर भी इसके ऊपर छिड़क दिया है। इससे नारियल का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और वो जिनको नहीं भी खाने का मन करेगा वो भी खाएंगे। और अब हम दूसरी लेयर जो ब्रेड की है वो हम इसके ऊपर लगा देंगे अच्छी तरह से, इसको भी सेम तरीके से और दूध से अच्छे से इसको हम भिगा देंगे बिल्कुल इसी सेम तरीके से। और जो लेयर है ब्रेड की, जैसे मैंने दो बनाई है, अभी ये सेकंड लेयर है, तो ऐसे ही आप तीन लेयर चार लेयर जितने भी आप ऊंचाई इसकी रखना चाहो, ट्रे जितना ऊंचा है आपका उस हिसाब से आप इसकी ऊंचाई बढ़ा के थोड़ा थिकनेस वगैरह बढ़ा के आप बना सकते हो। मैंने यहाँ पे जो दूध है लास्ट में जो बचा था वो सारा इसी के ऊपर अच्छी तरह से डाल दिया है। और ये उसके बाद जो रबड़ी बची हुई है हमारे पास सारी, वो सारी रबड़ी हम इसके ऊपर अच्छी तरह से लेयर बाय फैला देंगे। ये देखिए रबड़ी ऊपर हमें थोड़ी ज़्यादा डालनी है, इसीलिए हमने नीचे की तरफ जो रबड़ी लगाया है, दूध ज़्यादा है क्योंकि वो अच्छे से भीगा हुआ रहेगा और बिल्कुल परफेक्ट रहेंगे। जो ब्रेड है वो बिल्कुल अच्छे से भीगे होने की वजह से मुंह में घुल जाने वाली Recipe बन के रेडी होगी। तो ये हमने इसके ऊपर अच्छे से फैला दिया है। थोड़ा सा कोकोनट का पाउडर, जो नारियल का पाउडर है, वो हम इसके ऊपर भी छिड़क देंगे। आप काजू बादाम या फिर किसी भी, अ, ड्राई फ्रूट का पाउडर वगैरह भी आप इसके ऊपर डाल सकते हो। ड्राई फ्रूट को कट करके भी डाल सकते हो। टूटी फ्रूटी या चेरी या जो भी आपके पास है कलरफुल चीज़ें, वो आप स्प्रिंकलर वगैरह जो केक वगैरह के ऊपर छिड़कते हैं वो सारी चीज़ें, सिल्वर बॉल्स वगैरह, वो जो भी आपके पास है सजाने वाला, वो सब कुछ इसके ऊपर हम डाल के अच्छी तरह से सजा देंगे ताकि बच्चों को पसंद आए। अब हम इसके ऊपर थोड़े से कटे हुए बादाम, पिस्ता, जो भी आपके पास है वो हम डाल देंगे इसके ऊपर।
और यहाँ पे थोड़ा सा और अच्छा लुक देने के लिए चांदी का वर्क अगर आपके पास है तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा तोड़ तोड़ के इस तरह से लगा देना। पूरा इसको कवर करने की ज़रूरत नहीं है, चांदी का वर्क बहुत ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा आप यहाँ पे लगा देंगे तो काफ़ी ज़्यादा एकदम जैसे हलवाई की दुकान पे लुक होता है इसका, वैसे बिल्कुल लुक आ जाएगा। ये देखिए थोड़ा सा ऊपर की तरफ हमने केसर भी लगा दिया है, तो अब ये बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो अभी इसको अच्छी तरह से लगाने के बाद हमें इसको अभी तुरंत के तुरंत सर्व नहीं करना है, एक से डेढ़ घंटे के लिए या फिर आधे घंटे के लिए फ्रिज में या फ्रीज़र में रख देना है, आधे एक घंटे के लिए। उसके बाद इसको हम सर्व करेंगे। ये Recipe ठंडा करके खाने में ज़्यादा टेस्टी होगी, तो इसीलिए एक घंटे के लिए फ्रिज में रखना ज़रूरी है। उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे और जो भी साइज़ या जो भी शेप में आपको पीसेस चाहिए उसके अपने स्पैचुला से या चाकू से इस तरह से कट के निशान लगा देना, इस तरह से कट कर लेना, बस सिंपल है। आप चाकू से नहीं कट करना चाहते, स्पैचुला से, चम्मच से ये वैसे ही कट हो जाएगा, क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट है, केक से भी ज़्यादा सॉफ्ट है। तो इस तरह से हम इसको कट कर लेंगे और जैसे भी मन चाहे पीसेस हम इसके निकालना चाहें वैसे हम इसको निकाल लेंगे। मैंने थोड़े बड़े-बड़े जो बर्फ़ी वाले पीसेस होते हैं ना, वो बर्फ़ी से थोड़े से बड़े-बड़े पीसेस रखे हैं ताकि इस तरह से हम इसको बहुत आसानी से निकाल सकें। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट कलाकंद ब्रेड वाला बनके रेडी है। ब्रेड रसमलाई बोल लो आप इसको, या फिर ब्रेड बोल लो, ब्रेड की रबड़ी मलाई बोल लो, जो भी आपको अच्छा लगे आप इसको बोल सकते हो। और बहुत ही स्वादिष्ट, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली Recipe बनके रेडी है। फोर्थ Recipe हम बनाएंगे सूजी के रसगुल्ले, वो भी बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही परफेक्ट, सिर्फ दो या तीन चीज़ों से। सूजी के रसगुल्ले बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन या फिर एक कढ़ाई में हमें डालना है दूध। यहाँ पे मैंने डेढ़ कप दूध लिया है। दूध आप कोई भी यूज़ कर सकते हो जो भी आपके घर में आता हो रेगुलर। तो मैंने यहाँ पे कप से बताऊँ तो डेढ़ कप है, एम एल में ये चार सौ एम एल है। लेकिन यहाँ पे अगर आपके पास दूध नहीं है ना तो आप दूध या पानी दोनों को मिक्स करके ले सकते हो, या सिर्फ पानी भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास दूध नहीं है तो सिर्फ पानी से भी बन जाएगा। तो आप क्या करना कि यहाँ पे एक चम्मच घी, एक टेबल स्पून के करीब घी डाल देना। इससे क्या होगा कि सूजी में फैट नहीं होता तो उसकी वजह से थोड़ा सा घी चाहिए होगा, तो इसीलिए हमने यहाँ पे एक टेबल स्पून घी डाल दिया। और यहाँ पे हम आधा कप डालेंगे, मतलब कि सत्तर से अस्सी ग्राम सूजी है। ये बारीक वाली सूजी है, अगर आपके पास मोटी है तो एक बार उसको मिक्सी में चला लें तो वो बारीक हो जाएगी। तो आधा कप सूजी को धीरे धीरे करके इस तरह से इसके अंदर डालना है और इसको मिलाते जाना है। जब दूध थोड़ा सा गर्म हो जाए तब डालना है। तो ये दूध गर्म हो गया था तो मैंने धीरे धीरे करके अंदर डाल दिया है। जैसे ही ये दूध उबलने वाला होगा ये काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा सूजी की वजह से, एकदम एकदम मावा की तरह जैसे डो होता है ना, ये देखिए ऐसे डो की तरह इसको बना लेना है। तो हमें इसको लगातार पकाते रहना है दो तीन मिनट के लिए। इसमें हम चीनी भी डालेंगे। चीनी हम यहाँ पे एक चौथाई कप यूज़ कर रहे हैं, मतलब कि 30 से 40 ग्राम चीनी है, आप कम ज़्यादा कर सकते हो, कप से बताऊँ तो एक चौथाई कप है। लेकिन यहाँ पे चीनी क्यों डाला है, इसके अंदर थोड़ा सा फुलाने के लिए, जाली जैसा बनाने के लिए, क्योंकि हम इसके अंदर कोई भी बेकिंग सोडा या कोई भी खाने का सोडा या फिर इनो हम इसके अंदर कुछ भी यूज़ नहीं करने वाले, ये ऐसे ही रहेगा। तो चीनी इसको फुलाने का और एक जालीदार अंदर से बनाने का काम करेगी, तो इसीलिए चीनी मैंने स्टार्टिंग में थोड़ा सा डाल दिया है। बाकी तो चाशनी हम बनाएंगे अभी थोड़ी देर में। अभी पहले फ़िलहाल के लिए हमें इसको इस तरह से पका लेना है कि ये बिल्कुल इस तरह से पैन को छोड़ने लग जाए। तीन से चार मिनट ही इसको पकाना होगा, मतलब मीडियम फ्लेम पे या फिर से पका ले। जब ये पैन को छोड़ने लग जाए तो थोड़ी देर के लिए इसको ठंडा होने के लिए रख दें। अब जब ये ठंडा हो जाए, हाथ लगाने के लायक हो जाए, देखिए हाथ लगाने के लायक हो गया है और ये थोड़ा सा टाइट भी हो गया है, मतलब कि इतना ही टाइट हमें चाहिए। अब इसको हम एक थाली या प्लेट में निकाल लेंगे। अच्छे से इसको हम हाथों से बिल्कुल अच्छे से मैश कर लेंगे, मतलब कि थोड़ा सा स्मूथ हो जाए, ताकि हमें इसके छोटे छोटे जो बॉल्स हैं रसगुल्ले के वो बनाने हैं। थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे या घी लगा लेंगे ताकि आपके हाथों में चिपके ना और थाली में भी ना चिपके, इसलिए हम इसमें थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे। उसके बाद थोड़ा सा इसको हम मैश करेंगे, बस ज़्यादा नहीं, दो तीन बार इसको इस तरह से मैश कर दें तो ये बिल्कुल स्मूथ और परफेक्ट हो जाएगा डो की तरह। उसके बाद ऑयल हाथ में भी लगा लेना है और इसके छोटे छोटे से बॉल्स हमें तोड़ के रेडी करना है। छोटे या बड़े जो भी साइज़ के आप बनाना चाहते हो बना सकते हो। मैंने लास्ट टाइम बड़े बनाए थे, तो यहाँ पे इस बार मैं छोटे छोटे बनाने वाला हूँ, जैसे कि इसको पकने में बहुत ज़्यादा टाइम भी, छोटे देखने में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगेंगे। तो हम यहाँ पे छोटे छोटे जो भी साइज़ के आपको बनाना है, बस आप इतना ध्यान रखें कि ये फूल के थोड़ा सा ही बड़े होंगे, मतलब कि बहुत ज़्यादा ये बड़े नहीं हो जाएंगे फूल के, बस थोड़ा सा डेढ़ गुना हो जाएंगे। आप इतना लगाना कि डेढ़ गुना ये फूल जाएंगे बस। उसके बाद इस तरह से मैश करते हुए इसके क्लीन बॉल हमें बना के रेडी करना है, मतलब कि कोई क्रैक्स वगैरह ना हो, नहीं तो ये क्या होगा कि चाशनी में जाएंगे तो वो फट के घुल जाएंगे उसी में। तो इसीलिए हमें क्या करना है कि इसका बिल्कुल परफेक्ट और क्लीन बॉल बनाना है। तो जो बॉल है बिल्कुल क्लीन होना चाहिए ताकि कोई क्रैक्स वगैरह इसके ऊपर ना रहे और बिल्कुल भी फटे ना। इसी तरह से हमें सारे बॉल्स को बना के रेडी कर लेना है और ये करीब एक किलो के करीब बन जाएंगे। ये रेडी है। अब चलते हैं चाशनी बनाते हैं। चाशनी बनाने के लिए हमें चाहिए होगा एक कोई इस तरह का हाइट वाला पतीला, जो कोई सॉस पैन वगैरह आप यूज़ कर सकते हो। उसमें हमें चाहिए होगा डेढ़ कप चीनी, मतलब 300 ग्राम चीनी है। अब इतना ही हम इसके अंदर डालेंगे पानी। पानी भी हम उसी कटोरी से डालेंगे जिस कटोरी से हम चीनी को डाल रहे हैं, तो उतना ही डेढ़ कप ही हम इसके अंदर पानी डाल देंगे। उसके बाद अच्छे से इसको हम उबाल लेंगे, मतलब कि एक बार उबाल आने तक का हम वेट करेंगे। उसके बाद इसके अंदर रसगुल्ले डालेंगे। पहले एक बार अच्छे से उबल जाना चाहिए, चीनी बिल्कुल अच्छे से घुल जानी चाहिए। ये देखिए चीनी ऑलमोस्ट ये घुल चुकी है और उबाल भी आ ही चुका है। तो चीनी बिल्कुल अच्छे से घुल जाए और बिल्कुल अच्छे से जब ये उबलने लग जाए तब जो रसगुल्ले हमने रेडी करके रखा है वो रसगुल्ले हम इसके अंदर डालेंगे। ये देखिए एक ही बार में रसगुल्ले को डाल देना है, क्योंकि हमें इसको यहाँ पे ज़्यादा नहीं पकाना है, हमें बस इसको गर्म चाशनी में रखना होता है तब ये पकते हैं।
अगर हम इसको बहुत ज़्यादा बॉईल करेंगे तो ये घुल के इसी के अंदर मिक्स हो जाएंगे। तो हमें क्या करना है, बस एक बार इसको डालेंगे, एक मिनट तक इसको इस तरह से उबलने देंगे, उसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे। देखिए मैंने इसको थोड़ा सा कवर कर तक इसको उबालेंगे, एक मिनट के बाद इसको ओपन करेंगे और ये बिल्कुल परफेक्ट रहे। देखिए बिल्कुल परफेक्ट है और एक से दो मिनट के बाद हमें गैस को बंद कर देना है। तो अब ये बिल्कुल रेडी है, मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब ये जैसे जैसे चाशनी में मतलब कि आधा घंटा एक घंटा ऐसे पड़े रहेंगे तो ये काफ़ी अच्छे से फूल भी जाएंगे और बिल्कुल अंदर तक चाशनी चली जाएगी। तो हम क्या करेंगे, इसको ऐसे ही एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। थोड़ा सा फ्लेवर के लिए चाहिए होगा कुछ भी चीज़, आप रोज़ वाटर, केवड़ा वाटर डाल सकते हैं इसके अंदर चाशनी में, या फिर इलायची का पाउडर या फिर इलायची का एसेंस डाल सकते हैं। पाउडर मत डालना, नहीं तो इसके ऊपर काफ़ी ऐसे गंदा गंदा सा दिखाई देगा, तो इसीलिए आप यहाँ पे कोई भी एसेंस डाल सकते हैं फ्लेवर के लिए। उसके बाद हम इसको रख देंगे एक घंटे के लिए। एक घंटे के बाद ये बिल्कुल जब नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर आ जाएंगे तब हम इसको निकालेंगे। अभी ये देखिए, जब ये चाशनी अंदर तक भर जाती है तो क्या होता है कि जो रसगुल्ले हैं उनका वेट है वो बढ़ जाता है, क्योंकि फूल भी गए हैं, चाशनी भी अंदर तक भर गई है, तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं और ये पकने के बाद चाशनी के नीचे डूब जाते हैं। देखिए सारे के सारे जो रसगुल्ले हैं वो नीचे की तरफ डूब गए हैं, तो इसका ये मतलब है कि ये बिल्कुल पके हुए हैं। अब हम इसको निकाल सकते हैं और इसे हम खा सकते हैं। बहुत ही परफेक्ट हमारे रसगुल्ले बन के रेडी हैं। इसको निकालने के लिए बस एक छाननी में थोड़ी देर के लिए हम इसको रख देंगे ताकि जो एक्स्ट्रा चाशनी है, शुगर सिरप है, वो निकल जाए और उसके बाद हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए एक दो मिनट ही इसको ऐसे रखना है, उसके बाद इसको एक प्लेट में निकाल लेना है। इसको हम डेकोरेट करेंगे या फिर गार्निश करेंगे किसी भी चीज़ से, कुछ भी आप इसके ऊपर डाल सकते हो, कटे हुए पिस्ता बादाम या फिर ड्राई फ्रूट लगा सकते हो, लेकिन जो हलवाई लगाते हैं वो इसके ऊपर डेसिकेटेड वाला जो कोकोनट पाउडर होता है वो इसके ऊपर लगाते हैं। अभी मैं आपको तोड़ के भी दिखाता हूँ, है अभी आपको सॉफ्टनेस चेक कराता हूँ। ये देखिए कितना सॉफ्ट है, एकदम स्पॉन्जी है, एकदम परफेक्ट ये पका हुआ है। तो इस रसगुल्ले को आसानी से आप घर में बना सकते हैं, बहुत ही परफेक्ट है और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। लेकिन ये उतना अच्छा नहीं लगेगा जितना कि नॉर्मल रसगुल्ले मार्केट में मिलते हैं वो वाले, उससे क्योंकि वो पनीर के होते हैं और ये सूजी का है तो सूजी का थोड़ा बहुत टेस्ट आएगा, इसलिए ये घर में खाने के लिए ठीक है, लेकिन हाँ इसको सेल करने के लिए नहीं ठीक है, मतलब कि सेल करने के लिए मत बनाना।
फिफ्थ Recipe हम बनाएंगे मिल्क पाउडर यानी कि दूध के पाउडर से बर्फ़ी। सबसे पहले हमें चाहिए होगा एक बाउल जिसके अंदर हमें चाहिए मिल्क पाउडर। मैंने यहाँ पे मिल्क पाउडर जो लिया है वो डेढ़ सौ ग्राम है। आप कोई भी ब्रांड का मिल्क पाउडर यूज़ कर सकते हो, मतलब कि एक कप मिल्क पाउडर डाला है हमने और इसमें एक चौथाई कप हम डालेंगे मैदा। ये जो मैदा होता है ये पहले से थोड़ा सा पैन में भून के फिर डालना होता है, ये मैंने ऑलरेडी भून के रखा हुआ था। उसके बाद हम इसमें डालेंगे घी। घी मेल्ट करके थोड़ा सा गर्म करके डालना है और आधा कप घी डालना है। आधा कप घी हमने डाल दिया, मतलब कि 100 से 120 एम एल के करीब हमें घी डालना है। या फिर आप इसको एक बार मिक्स करें और जब ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाए
मतलब कि इतना कि बिल्कुल अच्छे से इस तरह से डो जैसा बनने लग जाए, हाथ से इस तरह से मिक्स करके देख ले तो इसका मतलब है घी परफेक्ट है। बस इतना कि ऐसे लड्डू जैसे घी का, घी डालने के बाद बनने लग जाए। ये देखिए, तो इतना घी आप डाल सकते हो। उसके बाद ये जो घी और मिल्क पाउडर का मिक्स ये बनके बिल्कुल रेडी है। दो मिनट के लिए इसको साइड में रखेंगे। अब हम डालेंगे एक कप पैन में चीनी। तो यहाँ पे पैन रखा है गैस पे। अब एक कप या सवा कप के करीब आप यहाँ पे चीनी डाल सकते हो, यानी कि 200 से 250 ग्राम चीनी का यूज़ होता है। और जितना चीनी आपने डाला है उसका हाफ आपने पानी डाल देना है। तो मैंने 200 ग्राम चीनी और 100 एमएल के करीब हमने पानी डाल दिया है। अच्छे से उबालेंगे। एक बार जब ये अच्छे से उबल जाए तो इसको एक मिनट तक हम उबलने देंगे, ताकि ये जो चाशनी है उबल के हमारी एक तार वाली चाशनी बन जाए। हमें एक तार वाली चाशनी इसके लिए बनानी है। तो एक तार बस आप एक मिनट इसको उबालें, उसके बाद आपने हल्का हल्का जब ऐसे थोड़ा गाढ़ा दिखाई देने लग जाए तब आपने इसको थोड़ा सा फिंगर में उठा के चेक करना है कि तार बनने लगा या नहीं। तो अगर इस तरह से चेक करने पे आपको ऐसे तार बनता हुआ दिखाई दे तो इसका मतलब है कि हमारी चाशनी बिल्कुल रेडी है। एक तार वाली चाशनी चाहिए, बहुत ज़्यादा इसको उबालने की ज़रूरत नहीं है। तो हमारी चाशनी बिल्कुल रेडी है, इसका मतलब एक तार बन चुका है। अब हम इसके अंदर जो मिल्क पाउडर और घी को मिक्स करके हमने रखा था वो हम इसके अंदर डाल देंगे। धीरे धीरे करके डालेंगे। और हाँ, ये बिल्कुल भी गुठलियाँ या लम्स वगैरह नहीं आएगा, बिल्कुल आसानी से मिक्स हो जाएगा, क्योंकि घी हमने इसीलिए स्टार्टिंग में डाला था ताकि इसमें कोई लम्स और कोई गुठलियाँ वगैरह ना बने। बिल्कुल आराम से इसको मिक्स कर सकते हो आप। गैस का फ्लेम आपने इस टाइम पे लो कर लेना है ताकि बिल्कुल ये भी जले ना, चिपके ना, और बिल्कुल परफेक्ट ये धीरे धीरे करके हम एक दो मिनट के लिए पकाएंगे। जैसे ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाएगा उसके बाद एक या दो मिनट के लिए हमें इसको पकाना है। उसके बाद जो हमारी बर्फ़ी है वो बहुत बिल्कुल रेडी हो जाएगी। अगर आपने इसको बहुत ज़्यादा पकाया तो क्या होगा कि जो बर्फ़ी का कलर है वो ब्राउन हो जाएगा। तो ब्राउन हमें नहीं करना है, बस इसको एक या दो मिनट के लिए ऐसे एक बार उबालना है। ये देखिए हल्का सा उबाल आने लग गया है। थोड़ा सा इलायची का पाउडर इसके अंदर हम डाल देंगे फ्लेवर के लिए। बहुत सारे लोग इसमें वनीला पाउडर भी डालते हैं थोड़ा आइसक्रीम वाला फ्लेवर देने के लिए, तो आप वो भी डाल सकते हो अगर आपके पास है तो। ये देखिए जैसे ही एक बार इस तरह से उबाल आएगा इस तरह से ये ना स्टार्ट कर देगा। ये देखिए ऐसे जब पैन को थोड़ा थोड़ा ये छोड़ना स्टार्ट कर दे तो इसका मतलब है ये बिल्कुल रेडी है। अब इस टाइम पे ये बिल्कुल रेडी है बर्फ़ी सेट होने के लिए, मतलब कि अब हम गैस को बंद कर सकते हैं। तो मैंने गैस को बंद कर दिया है और अब इसे हम ठंडा करेंगे। लेकिन अगर आप बिगनर हैं या फिर आप पहली बार बना रहे हैं तो आप चेक कैसे करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ कि ये रेडी है या नहीं, उसको चेक कैसे करना है। मैं थोड़ा सा इसको ऐसे फैला देता हूँ ताकि ये जल्दी ठंडा हो जाए। गैस बिल्कुल बंद है। और हाँ, थोड़ा सा चम्मच में या किसी भी चीज़ में निकाल के इस तरह से ठंडा करना है, हल्का सा ठंडा इसको करें और उसके बाद आप इसे अपने फिंगर में गोल गोल बना के देखें।
ये देखिए ठंडा हो चुका है। अपने फिंगर में इसको ऐसे उठाएंगे और ये अगर आपके हाथ में ना चिपके, बिल्कुल भी आपके फिंगर में ना चिपके, बिल्कुल इस तरह से गोल गोल बन रहा है, तो इसका मतलब है कि ये बर्फ़ी सेट होने के लिए बिल्कुल रेडी है। अब हम इसको सेट कर सकते हैं ट्रे में। तो इसको पहले अच्छे से ठंडा कर लें, मतलब कि थोड़ा ठंडा कर लें, उसके बाद हम आगे इसका जो प्रोसेस है वो करेंगे। तो ऐसे ही धीरे धीरे करके इसको चलाते रहें और बीच बीच में कहीं भी आप पंखे के नीचे भी इसको रख सकते हैं ताकि ये जल्दी ठंडा हो जाए, या फिर पानी के ऊपर रख के आप इसको ठंडा कर सकते हो जल्दी। जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा ये थोड़ा डो की तरह बनता जाएगा, मतलब कि एकदम जैसे आटा होता है, आटे के डो की तरह ये बनता जाएगा। तो बस इसको हमें ठंडा करने के बाद आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, तब तक हमने एक यहाँ पे ट्रे लिया है जिसके अंदर मैंने ऑलरेडी बटर पेपर वगैरह लगा दिया है। तो जब तक मैं बटर पेपर वगैरह ये सब लगा रहा था तब तक जो हमारी बर्फ़ी का मिक्स है वो ठंडा हो गया है। अभी इसके ऊपर थोड़ा सा ड्राई फ्रूट भी लगाना बाकी है। तो ड्राई फ्रूट अगर आप यहाँ पे लगाना चाहते हो तो नीचे की साइड आप लगा सकते हो या फिर ऊपर की साइड भी आप डाल सकते हो। मिल्क पाउडर की बर्फ़ी में ज़्यादातर इस तरह से नीचे की तरफ ही डाल दिया जाता है ड्राई फ्रूट, क्योंकि हम इसको उल्टा करके निकालेंगे बटर पेपर के साथ तो ये बिल्कुल परफेक्ट बर्फ़ी में चिपक जाएगा। तो मैंने कटे हुए पिस्ता बादाम डाल दिया है। अब ये देखिए, जब तक मैं ये पिस्ता बादाम और बाकी बटर पेपर वगैरह का सब काम कर रहा था तब तक ये बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है, मतलब कि थोड़ा थोड़ा गर्म है, अभी बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं हुआ है, थोड़ा थोड़ा गर्म है और इस तरह से ये डो जैसा बन गया है। अगर ये ठंडा होने के बाद भी इस तरह से डो जैसा ना बने तो इसका मतलब है कि बर्फ़ी लूज़ है और वो बर्फ़ी फिर सेट नहीं होगी। मतलब कि आपने क्या करना है, अगर ये डो जैसा के लिए गैस पे रख के आपने और अच्छी तरह से इसको पका लेना है, उसके बाद फिर से ठंडा करना है ताकि ये बिल्कुल इस तरह से डो जैसा बन जाए। ये देखिए अब ये बिल्कुल रेडी है। थोड़ा सा हमने इसको डो की तरह मैश कर लिया है। अब इसको हम इस ट्रे में डालेंगे और अच्छी तरह से इसको फैला देंगे। जो भी साइज़ या थिकनेस वगैरह जो भी जैसे भी रखना है वैसे हम इसका थिकनेस वगैरह रख के इस तरह से फैला देंगे। अगर पतली पतली बर्फ़ी बनानी है तो इसको पूरी ट्रे में फैला दें, नहीं तो आप इसको हाफ ट्रे में फैला सकते हैं ताकि जो बर्फ़ी का थिकनेस है वो थोड़ा अच्छा रहे, बिल्कुल परफेक्ट रहे। जैसे हलवाई की दुकान पे हम बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही। हलवाई की दुकान पे हम इतना ज़्यादा ठंडा भी नहीं करते, इसको थोड़ा सा लिक्विड ही होता है तभी हम इसको डाल देते हैं। लेकिन ये प्रोसेस मैंने थोड़ा ज़्यादा ठंडा करके इसलिए आपको दिखाया ताकि आपकी बर्फ़ी ख़राब ना हो और बिल्कुल पता चल जाए कि हमारी बर्फ़ी सेट होने के लायक है भी या नहीं। तो बस अब इसको हम दो तीन घंटे के लिए रख देंगे। दो घंटे के बाद इसको हम कट कर सकते हैं। आप चाहो तो एक घंटे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख के भी आप इसको जल्दी सेट कर सकते हो, लेकिन मैं आपको कहूँगा कि आप इसको बाहर ही रख के ठंडा करें ताकि जो फ्रिज में रखने से इसके ऊपर पानी जैसा निकलने लग जाता है वो ना आए। तो मैं बस इसको उल्टा करके इस तरह से निकाल लूँगा और इसका जो बटर पेपर है वो हटा देंगे।
और इसको हम छोटे छोटे पीसेस में जैसे भी आपको अच्छा लगे वैसे हम इसको कट कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से। और जो भी साइज़ है आप काट सकते हो, इसको ट्रायंगल की तरह भी काट सकते हो या फिर इसको लंबा भी रख सकते हो, जैसे milk cake हम कट करते हैं वैसे भी रख सकते हो। जो भी आपको जैसा भी अच्छा लगे वैसे आप इसको कट कर सकते हो। मैंने नॉर्मल वही साइज़ या शेप कट किया है जैसे हम नॉर्मल बर्फ़ी को कट करते हैं स्क्वायर पीसेज में इस तरह से। और ये बर्फ़ी बिल्कुल सॉफ्ट है, बिल्कुल परफेक्ट है। ये देखिए इसको मैंने अरेंज कर लिया है एक जगह पे। तो वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइए। ऐसे ही अगर आप और भी बहुत सारी वीडियोज़ हमारी देखना चाहते हैं जो हलवाई वाली होती है वो आप देख सकते हैं हमारे चैनल पे। बहुत सारे अपलोड मैंने कर दिए हैं वीडियो, ऑलमोस्ट जो इंडिया की जितनी भी स्वीट डिश की रेसिपीज़ होती है वो मैंने अपलोड कर रखा है, लेकिन जो भी Recipe अपलोड नहीं है आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। देखिए कितनी सॉफ्ट और कितनी परफेक्ट बर्फी बन के रेडी है।
तो हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपने हमारे वीडियोस को अभी लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में घंटी वाले बटन को भी ज़रूर दबा लें ताकि आप सभी को हमारी आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।